यूपी के भदोही में झूठे तथ्यों के आधार पर मुकदमा दर्ज करने के मामले में कोइरौना थाने के पूर्व थाना प्रभारी समेत चार पुलिसकर्मियों को एसपी रामबदन सिंह ने रविवार को निलंबित कर दिया है। विवेचना में घोर लापरवाही बरतने के कारण पूर्व प्रभारी समेत पांच पुलिसकर्मियों पर मुकदमा भी दर्ज किया गया है। अपर पुलिस अधीक्षक वाराणसी प्रोटोकॉल की जांच आख्या पर हुई कार्रवाई से पुलिस महकमे में खलबली मच गई है। 12 जुलाई 2020 को तत्कालीन प्रभारी निरीक्षक कोइरौना संजय कुमार राय की देखरेख में उप निरीक्षक राम आशीष, सिपाही रविंद्र कुमार, प्रदीप कुमार, विष्णु सरोज ने कथित तौर पर 40 बदुआ मजदूरों को मुक्त कराया था। इस मामले में ट्रक चालक का चालान कर ट्रक नंबर एम एच पंद्रह जीवी तिरसठ चौबीस को सीज कर चालक के खिलाफ झूठे तथ्यों के आधार पर मुकदमा दर्ज किया गया। इसकी विवेचना उप निरीक्षक आध्या प्रसाद यादव और नेमतुल्ला खान ने की। आरोप है कि विवेचना में सही तथ्यों को उजागर नहीं किया गया। शिकायत पर अपर पुलिस अधीक्षक वाराणसी प्रोटोकॉल ने जांच की, जिसमें पाया कि 40 मजदूर पुणे काम करने के लिए जा रहे थे। चालक के खिलाफ झूठे तथ्यों के आधार पर मुकदमा दर्ज किया गया। आख्या मिलने पर एसपी रामबदन सिंह ने तत्कालीन प्रभारी निरीक्षक कोइरौना संजय कुमार राय सहित सभी पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया।